हेलो बच्चो आप सुब का आपके अपने चनल गुविंद मैथ लेक्चर्स में एक बार फिर से स्वागते तुपीरे विद्यार थियो आज गी इस क्लास में हम सक्सा 8 गनित विश्य की ब्रक्ट बुक दो जातेवी 24 के कारे पत्रक 43 को यहने 43 को फल करना से दिखेंगे बच्चो कारे पत्रक 43 में हम संख्याओ का गोना और भाग के बारे में समझ विक्सित करेंगे देखो बच्चो पहला प्रशना यदि एक डिब्बे में कितने कप आते हैं दो दर्जन कप बच्चो एक दर्जन में कितने होते हैं एक दर्जन बराबर होते हैं बारा कप इतने होते हैं एक दर्जन में बारा कप आते हैं तो दो दर्जन का मतलब कितना है बच्चो दो दर कप आएंगे बच्चो एक डिब्बे के अंदर दो दर्जन कप है इतने दो दर्जन यानि 24 तो 16 डिब्बो में तो 16 गुणा 24 बच्चो जब हम 16 का 24 से गुणा करेंगे तो आएगा 384 इतना आएगा 384 आगे बच्चो एक दर्जी दो गंटे में एक इस्कुल ड्रेस सिलता है वो एक दिन में 10 गंटे काम करता है तो बच्चो 10 गंटे में वो कितनी ड्रेस सिलेगा तो 10 भाग दो यानिकी 5 ड्रेस कितनी ड्रेस पांच ड्रेस अब बच्चो वो कितने दिन काम कर रहा है 100 दिन तो कितने ड्रेस सिलेगा तो 5 गुणा 100 यानिकी 500 ड्रेस कितनी 500 ड्रेस अ हमारे पास आ जाएगा बच्चो ये आ जाएगा कुछ इतना ये वाला इकाई दहाई सैकडा हजार दस जार लाक और दस लाक हैंने 31,05,620 अब देखो जांच भी करनी है तो जांच करके भी बता रहे हूं देखो बच्चो इसका साथ से गुणा करना है और पीछे जीरो जोड देएंगे बच्चो साथ संग 42, 42 का 2, 80 लग गई 4, साथ संग 42, 42 और 4, 46 का 6, 80 लग गई 4, साथ तिया 21, 21 और 4, 25, 25 का 5, 80 लग गई 2, साथ चोग 28, 28 और 2, 30, 30 का 0, 80 लग गई 3, साथ चोग 28, 28 और 3, 31 और पीछे सित्तर था तो इसका लग जाएगा यहाँ पर 0, प्रीके द देखो बच्चो दूसरा प्रशन है 55,580 का गउना करना है 12 के साथ में तो कितना आएगा बच्चो यह आजाएगा आपके कुछ इतना ठीके मैं लिख के बता रहा हूँ आपको इकाई, दहाई, सैकडा, 1000, 10,000 और लाक यानि की 7,86,960 देखो गउना करके भी बता देता हू ठीके इसका क्या करना है गउना इसके साथ 12 के साथ में देखो बच्चो दो का पाड़ा 0 बार 0, 2,8, 16, 16, 86, 81, 2,5, 10, 10, 10, 11, 11, 11, 81, 81, 2,5, 10, 10, 10, 11, 11, 11, 81, 82, 12, 13, ठीके गउना का निसन एक का गउना 0, 8, 5, 5, 5 और 6 अब क्या करनी है जोड बच्चो 0, 6 यहापर 9, 6, 8 और 7 ठीके अगला बच्चो 63,934 का गुना करना है 18 के साथ में तो बच्चो कितना आएगा यह आएगा आएगा आपके सामने कुछ इतना ठीके यह इसका आजाएगा गुननदफल देखो बच्चो गुना करना है 18 के साथ में देखो बच्चो 8, 6, 48 का 8 असे लग गई 4, 8 यह 24, 24 और 4, 28, 28 का 8 असे लग गई 2, 8, 5, 72 और 2, 74 का 4, असे लग गई 7, 8 यह 24, 24 और 7, 31 का 1, असे लग गई 3, 8, 6, 48 और 3, 51 गुना का निसान एक का गुना वापिस करना है 6, 3, 9, 3 और 6 अब करना है सब की ज जोड़, 8, 8 और 6, 14 का 4, 81, 4 और 3, 7 और 1, 8, 9 और 1, 10, 3 और 2, 5, 6 और 5, 11, ठीक है बच्चो आगे बढ़ते हैं भाग दीजिए और गुना द्वारा अपने उत्तर की जांच किजिए, पहले क्या देना है भाग, देखो बच्चो 12 तिया 36, 12 तिया 36, कितना बच्चा 1, उपर से उतारा 4, 12 एकम 12, इतना जाएगा, 12 एकम 12, 14 मैंसे 12 गया तो बच्चो 2, उपर से उतारा 4, ठीक है, 12 दूनी 24, 12 दूनी 24, 0 उपर से उतारा 0, तो इधर भी लग जाएगा 0, 3120, अब बच्चो 3120 का गुना करना है 12 के साथ, हमें जांच करके भी बतानी है, तो बच्चो 3120 गुना करते हैं, 12 आके साथ में, दोखो 0, 2 दूनी 4, 2 एकम 2, और 2 तिया 6, फिर 0, 2, 1 और 3, जोड कर दो, 0, 4, 4, 7, और बच्चो 3, देखो 37,440 आ गया, हैनि हमारा उतर सही है, अगला है खो, इसका बाग देना है 10 का, देखो बच्चो 18 में कितनी बार जाएगा, एक बार, 10 एकम 10, इतना बच्चा 8, उपर से उतारा 0, 10, 88, 0, ठीके, फिर बच्चो उपर से उतारा 1, एक बाग नहीं जाएगा, उतारा 2, बच्चो 2 अंग 7 में उतारे हैं, 0, फिर बच्चो 10 एकम 10, सेस्पल कितना बच्चेगा 2, इतना बच्चेगा 2, ठीके, और या पर कितना गोना करना है 10 से तो बच्चो जब 1801 का गोना करेंगे 10 से तो पीचे कितना लग जाएगा 0 18 0 हैनि 1810 और पीचे सेस्पूल कितना बच रहा था 2 तो हम साथ में 2 जोड देंगे तो कितना हो जाएगा 18 12 12 और हमारा उत्तर सही है ठीके बच्चो आगे गव इसका भाग देना है 13 का बच्चो 13 तिया 49 पीचे बच्चा एक एक और पांच पनरा 13 15 में से 13 गया तो बच्चो 2 उपर से उतारा 3 तेरा एकम तेरा 23 में से तेरा गया तो बच्चो 10 उपर से उतारा पांच बच्चो 13 सत्य एकरान वे 138 एक सो चार ठीक है तो एक सो चार से इसपल कितना बच्चा बच्चो 1 ठीक है देखो बच्चो मैं गुणा करके भी बताना है कि ये उत्तर सही है कि नहीं है तो बच्चो 3,118 इसका गुणा करना है आपको 13 के साथ में देखो बच्चो 3,24 का चार आसिल लग गई दो तीन और दो पांच तीन एकम तीन और तीन तीन नो ठीक है फिर एक से गुणा आठ एक एक और तीन अब क्या करनी है जोड बच्चो 4,8 और 5,13 का 3 आसिल 1,3 और 2,5 9 और 1,10 और ये हो गया 3 और 1,4 40,534 और बच्चो 1 बच्चाता सेसपल तो कितना हो जाएगा 40,535 ठीक है है ये हमारा उत्तर सही है आगे बच्चो प्रशन संग्या 5 सुनिता के पापा एक पार्क में तुबेदो और साम को 2 चकर लगाते हैं ये बच्चो एक दिन में कितने चकर लगा रहे हैं एक दिन में 4 चकर कितने 4 चकर ठीक है उन्होंने जून के महिने में हर दिन इसी तरह चकर लगाए तो बताईए पूरे महिने में कुल कितने चक्कर लगाएं, तो बच्चो कुल चक्कर, या कुल चक्करों की संख्या, ठीके, बच्चो एक दिन में कितने लगा रहे हैं, चार, जून के महिने में कितने दिन होते हैं, तीस, तो कुल कितने चकर हो जाएंगे, एक सो बीस चकर, बच्चो 120 चकर चुनिता के पापा ने जून के महिने में लगाए हैं तो बच्चो इस तरह हमने आपके कार्य पत्रक 43 के सभी प्रशनों के उत्तर बहुत अच्छे से जान लिये हैं उम्मीद करता हूँ सभी प्रशनों के उत्तर आपको अच्छे समझ में आये होंगे तो क्लास देखने के लब सभी का धन्यवाद यदि आपको मेरी क्लास और मैंनत पसंद आई है तो बच्चो लाइक, कमेंट, सेरों सब्सक्राइब जरू करें आज के लिए इतना ही जै हिंद, जै भारत